हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करेंगे ऑपरेशंस ऑन रैंप सिग्नल। इससे पहले हमने operations on continuous time signal already study कर रखा है और साथ ही साथ हमने रैंप सिग्नल का एनालिसिस भी बहुत डिटेल में कर रखा है। तो इन दोनों कंसेप्ट को मिलाकर अब हम स्टडी करेंगे ऑपरेशंस ऑन रैंप सिग्नल, जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो यहां पर जो आपका Ramp Function होता है, सबसे पहले मैं आपके लिए ड्रॉ कर लेता हूं आर टी वर्सेस टी, और ये आपका होता है Ramp Function. यहां पर मैं यूनिट रैंप का एग्जांपल ले रहा हूं। रैंप के बारे में मैंने आपको सिखाया है कि Ramp Function हमेशा स्लोप के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। तो अगर मैं बात कर रहा हूं यूनिट रैंप की, इसका मतलब स्लोप कितनी है उसकी, वन है। तो यहां पर सबसे पहले हम लर्न करेंगे स्केलिंग प्रॉपर्टी। तो स्केलिंग प्रॉपर्टी क्या होती है रैंप की? तो अगर आप ध्यान से देखेंगे स्केलिंग प्रॉपर्टी को, तो यूनिट रैंप मैंने आपको बताया, यहां पर मैंने ड्रॉ किया हुआ है। यूनिट रैंप का मतलब क्या होता है, स्लोप वन, इसका मतलब वन पे वन, टू पे टू, थ्री पे थ्री, फोर पे फोर एंड सो ऑन। ठीक है, जब टाइम वन होगा तो एम्पलीट्यूड भी वन होगा, टू पे टू होगा, थ्री पे थ्री होगा। इसी का मतलब होता है आपका स्लोप वन होना। ठीक है, ये ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब आप ध्यान से देखिए, सपोज करिए हमारा टारगेट है कि हम are of to T बना लें। तो अगर हम यहां पर are of to T बनाना चाहते हैं तो मैंने आपको क्या सिखाया है कि जब भी आपका इक्वेशन में मल्टीप्लाई होगा, फिगर में क्या होगा, डिवाइड होगा। तो देखिए यहां पर मान लीजिए वन पे वन था, टू पे टू था, थ्री पे थ्री, फोर पे फोर था। ठीक है, सेम फिगर मैंने दोबारा रिपीट कर दिया है। अब क्या करना है आपको, टू से यहां पर मल्टीप्लाई हो रहा है तो फिगर में क्या कर देंगे, टू से डिवाइड। हर एक पॉइंट को आप टू से यहां पर डिवाइड करेंगे। यही मैंने आपको सिखाया है operation on continuous time signal में। तो अब आप ध्यान से देखिए एक्चुअल में अब क्या हुआ, मैंने आपको उस टाइम भी बोला था एम्पलीट्यूड को चेंज मत करिएगा। जब भी are of to T या एक्स ऑफ टू टी बोल रहा है तो सिर्फ टाइम में टू से डिवाइड करिएगा, एम्पलीट्यूड सेम रहेगा। तो एक्चुअल में क्या हुआ, पहले वन पे वन था, अब देखिए टू बाई टू वन, वन पे कितना हो गया टू। पहले टू पर टू था, अब four by two two, two पे कितना हो गया फोर। वैसे ही आप और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, तो आपको समझ में आ गया होगा कि जस्ट डबल हो रहा है यहां पर, ठीक है ना। वन पे टू, टू पे फोर, पहले वन पे वन था, टू पे टू था, इसका मतलब are of to T जैसे ही आप परफॉर्म करेंगे ये बन जाएगा टू आर टी, ठीक है। मतलब एम्पलीट्यूड जो है वो डबल हो रहा है आपका। क्लियर हो गया अच्छे से। तो उसी तरीके से आप लिख सकते हैं R of A T is equal to A R T. Clear हो गया पॉइंट। तो ये होती है आपकी स्केलिंग प्रॉपर्टी ऑफ रैंप। तो I hope ये स्केलिंग प्रॉपर्टी यहां पर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अब हम यहां पर लर्न करेंगे कि कैसे हम ट्रायंगुलर वेवफॉर्म को या ट्रेपोजॉइडल वेवफॉर्म को रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन फॉर्म ऑफ रैंप। इससे पहले हमने स्टडी किया हुआ है स्क्वायर वेवफॉर्म को या रेक्टेंगुलर पल्स को कैसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं in terms of step function. तो आज हम Ramp Function का यूज कैसे कर सकते हैं वो सीखेंगे। तो यहां पर मैंने एक स्टैंडर्ड ट्रायंगुलर फंक्शन ले लिया है जो ऑलरेडी हमने लर्न कर रखा है जब हमने types of continuous time signal study किया था। तो यहां पर अगर आप देखेंगे इस स्टैंडर्ड ट्रायंगुलर फंक्शन के लिए आपका टारगेट क्या है कि आपको इसे इक्वेशन के फॉर्म में लिखना है। तो जैसा मैंने आपको बताया है पहले भी कि जब भी आपको कोई स्लोपी लाइन दिखाई देगी ना, हमेशा आप Ramp Function के बारे में सोचिए। तो यहां पर देखिए आपको स्लोपी लाइंस दिखाई दे रही है, तो आप समझ जाइए कि आपको रैंप के फॉर्म में इसे रिप्रेजेंट करना है। कैसे करेंगे ध्यान से समझिए। सबसे पहले आपको स्लोप निकालनी होगी इस लाइन की। तो ये पॉइंट्स क्या क्या है, माइनस टी कॉमा जीरो, और ये पॉइंट क्या है आपका जीरो कॉमा ए। तो x one y one x two y two. तो स्लोप मैं आपको पहले भी सिखा चुका हूं, स्लोप हम कैसे निकाल सकते हैं इस लाइन की, y two minus y one x two minus x one. पहले आप दोनों पॉइंट्स डिसाइड कर लीजिए कौन कौन से हैं, x comma y, x comma y, और उसके बाद आप ये फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए। तो y2 माइनस वाई वन, ध्यान रखिएगा x1 y1 x2 y2 आप किसी को भी मान सकते हैं, इसको भी आप x2 y2 मान सकते थे। फिर x2 माइनस एक्स वन मतलब जीरो माइनस ऑफ माइनस मतलब प्लस टी। ध्यान से देख सकते हैं आप यहां पर माइनस साइन है तो माइनस माइनस क्या लिख देंगे आप, प्लस लिख देंगे। तो ये स्लोप कितनी आ गई आपकी, ए बाई टी।
तो जैसे ही आपको स्लोप यहां ए बाई टी मिली, हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी फिगर सिमेट्रिकल हो ना, जैसे आप देख सकते हैं माइनस टी से प्लस टी, तो अगर लेफ्ट हैंड साइड की स्लोप ए बाई टी है तो डिक्रीजिंग स्लोप, मतलब देखिए आप यहां पे इंक्रीज कर रहे थे अब डिक्रीज कर रहे हैं, decreasing slope always minus A by T होगी। आप चाहें तो सेम प्रोसेस से निकाल कर भी देख सकते हैं, लेकिन एग्जाम में आपको टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है जब भी फिगर सिमेट्रिकल हो। क्लियर हो गया पॉइंट? अब हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट ये है कि इस xt को हम रिप्रेजेंट करें इन फॉर्म ऑफ रैंप। तो ध्यान से देखिए, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले एक्सट्रीम लेफ्ट से स्टार्ट करना है। तो सबसे पहला टाइम का वैल्यू कौन सा दिख रहा है आपको? माइनस टी। ध्यान रखिएगा रैंप मतलब स्लोप। तो देखिए माइनस टी के पहले स्लोप कितनी है, देखेंगे माइनस टी के पहले सिग्नल कुछ ऐसा है, ठीक है। तो माइनस टी के पहले हॉरिजॉन्टल लाइन है, एक तरह से कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल लाइन की स्लोप क्या होती है? जीरो। तो माइनस टी के पहले स्लोप जीरो है, माइनस टी के बाद अचानक से स्लोप कितनी हो गई? ए बाई टी, मतलब कितनी स्लोप ऐड हुई? ए बाई टी ऐड हुई, ध्यान रखिएगा। तो पहले माइनस टी वाला पॉइंट दिख रहा है ना, तो पहले यहां पे लिख दीजिए R T plus T. Clear हो गया? T plus T equal to zero, मतलब टी की वैल्यू माइनस टी। पहला काम आप ये कर लीजिए। उसके बाद स्लोप, स्लोप कितनी ऐड हुई है? ए बाई टी, तो सामने लिख दीजिए ए बाई टी। फिर आप आगे बढ़ते जाइए, तब तक आगे बढ़ते जाइए जब तक स्लोप चेंज ना हो। तो देखिए इस पॉइंट पर स्लोप चेंज हो रही है। इस पॉइंट के पहले, पॉइंट मतलब t equal to zero, point के पहले स्लोप कितनी थी? ए बाई टी। पॉइंट के बाद स्लोप कितनी हो गई? माइनस ए बाई टी। आपको स्लोप में चेंज देखना है, ए बाई टी से माइनस ए बाई टी, किस पॉइंट पे? T इक्वल टू जीरो पे, मतलब आर टी। तो स्लोप ए बाई टी थी पहले, अब माइनस ए बाई टी हुई, मतलब minus two A by T आपने ऐड किया होगा। इस पॉइंट को आराम से समझिएगा। अब आप खुद सोचिए, अभी आप टेन पर हैं और आपको माइनस टेन पर पहुंचना है, तो आपको क्या ऐड करना पड़ेगा? माइनस ट्वेंटी। तो टेन माइनस ट्वेंटी कितना हो जाएगा? माइनस टेन। यहां पर देखिए ए बाई टी पर हैं, माइनस ए बाई टी पर पहुंचना है, तो कितना ऐड करना पड़ेगा? Minus two A by T. अब आपकी नई स्लोप कितनी है? माइनस ए बाई टी है। इस बात को ध्यान रखिएगा। फिर देखिए तब तक चलते चलिए जब तक स्लोप चेंज ना हो। तो देखिए इस पॉइंट पर पहले slope minus A by T थी, अब फिर से स्लोप कितनी हो गई? जीरो हो गई। ध्यान रखिएगा यहां पर एम्पलीट्यूड भी जीरो है, स्लोप भी जीरो है, लेकिन किसी भी हॉरिजॉन्टल लाइन की स्लोप हमेशा ही जीरो होगी, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो पहले slope minus A by T, अब स्लोप जीरो। तो इस पॉइंट पर, ये पॉइंट कौन सा है? आर टी माइनस टी। तो इस पॉइंट पर आपने कितनी स्लोप ऐड की होगी? माइनस ए बाई टी पर हैं अभी हम लोग, जीरो पर जाना चाहते हैं तो प्लस ए बाई टी।
तो ये कंप्लीट हो गया और कोई पॉइंट ही नहीं है टाइम का। देखिए कितना इजी था, क्लियर हो गया। तो आज के बाद से आप किसी भी ट्रायंगुलर पल्स को आराम से रिप्रेजेंट कर पाएंगे in terms of ramp function. Clear? मैं अभी एक और एग्जांपल लूंगा ट्रेपोजिडियल वेवफॉर्म का, उसको भी मैं आपको रिप्रेजेंट करना सिखाऊंगा in terms of ramp function. तो आप देख सकते हैं मैंने एक और स्लोपी टाइप का फिगर लिया है, दैट मींस मैंने यहां पर एक ट्रेपोजिडियल वेवफॉर्म ली है, ट्रायंगुलर से अलग दिखाई दे रही होगी आपको, लेकिन कहीं पर भी कोई भी स्लोप दिखाई दे हमेशा ध्यान रखिएगा उसे आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ रैंप। तो पहला टारगेट आपका वही है कि आपको एक्सट्रीम लेफ्ट से स्टार्ट करना है और स्टार्टिंग लाइन की स्लोप निकालनी है। तो सबसे पहले हम स्लोप फाइंड आउट करेंगे, तो माइनस सिक्स कॉमा जीरो, देखिए इस लाइन की स्लोप हम निकाल रहे हैं, तो ये पॉइंट क्या है माइनस सिक्स कॉमा जीरो। ये पॉइंट ध्यान से देखिएगा, इसका एक्स वैल्यू क्या है माइनस फोर, वाई वैल्यू कितना है टेन। तो फिर से ये x one y one x two y two, तो स्लोप हमारी क्या हो जाएगी y two minus y one मतलब ten upon x two minus x one, तो minus four minus of minus six मतलब माइनस फोर प्लस सिक्स, तो टू, मतलब स्लोप क्या हो गई five. Change in y axis divided by change in x axis. तो यहां पर हमने स्लोप अचीव कर ली, तो यहां पर आप स्लोप लिख दीजिए फाइव। अब आप फिर से अगर ध्यान से देखेंगे minus six minus four four six, figure बिल्कुल सिमेट्रिकल है, तो ये वाली स्लोप निकाल के बिल्कुल टाइम मत खराब करिए, डायरेक्ट लिख दीजिए माइनस फाइव। क्लियर हो गया। अब हम इसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं अब ये हमारे पास कंप्लीट फिगर है, स्लोप हम निकाल चुके हैं। तो xt की वैल्यू क्या होगी, देखिए सबसे फर्स्ट पॉइंट क्या है माइनस सिक्स है, तो आप क्या लिखेंगे R T plus six. Minus six के पहले स्लोप कितनी थी जीरो, माइनस सिक्स के बाद स्लोप कितनी हो गई फाइव, तो प्लस फाइव आपने किया होगा। फिर आपको तब तक चलते जाना है जब तक स्लोप चेंज ना हो। अब देखिए इस पॉइंट को, इस पॉइंट पे स्लोप कांस्टेंट मतलब जीरो हो गई। इस पॉइंट के पहले स्लोप कितनी थी फाइव, फिर आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन मिल रही है मतलब स्लोप जीरो हो गई है। तो पहले फाइव थी, minus four t equal to minus four के पहले स्लोप थी फाइव, उसके बाद हो गई जीरो। ध्यान रखिएगा यहां एम्पलीट्यूड है टेन, स्लोप नहीं है, स्लोप जीरो है। हॉरिजॉन्टल लाइन की स्लोप क्या होती है जीरो। तो माइनस फोर के पहले फाइव, बाद में जीरो, मतलब क्या किया आपने माइनस फाइव किस पॉइंट पर माइनस फोर पे, मतलब आर टी प्लस फोर पे। अब देखिए फिर आप चलते चलिए, कब तक चलते जाना है जब तक स्लोप चेंज ना हो। देखिए इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे जैसे ही आप पहुंचेंगे, पहले स्लोप क्या थी जीरो थी, अब क्या हो गई माइनस फाइव, किस पॉइंट पे फोर पे, मतलब minus five R T minus four.
अब देखिए फिर ये आप चलते जाएंगे चलते जाएंगे चलते जाएंगे चलते जाएंगे तो यहां पहुंचेंगे सिक्स पर। सिक्स के पहले क्या थी? माइनस फाइव, सिक्स के बाद क्या हो गई? जीरो हो गई। इसका मतलब क्या किया आपने? इसका मतलब आपने किया plus five R T minus six. Clear हो गया? और अगर आप ध्यान से देखेंगे ना तो पहले भी स्लोप जीरो थी, बाद में भी स्लोप जीरो हो गई। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो टोटल स्लोप काउंट कर लीजिए, five minus five zero, minus five plus five फिर से जीरो। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहां पर किसी भी स्लोपी टाइप के फिगर को Ramp Function के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही, लेकिन मैं स्टेप फंक्शन और Ramp Function के ऑपरेशंस के ऊपर एक सेपरेट वीडियो और लूंगा जिसमें मैं कुछ प्रॉब्लम्स और डिस्कस करूंगा दोनों को मिलाकर। तो आई होप आपको ये पूरा कंसेप्ट यहां पर बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you.